नमस्कार दोस्तों, मैं रवि। कैसे हैं आप लोग? मैं आशा करता हूं कि आप लोग सब अच्छे होंगे। थोड़ा बैकग्राउंड में कुछ म्यूजिक आ रहा होगा, कुछ आवाज़ें आ रही होंगी तो इग्नोर करेंगे। आज सुबह से हमारे यहाँ बारिश हो रही है, उसी का कुछ बैकग्राउंड में कुछ नॉइस आ सकता है, है ना। तो हम इससे पहले एक वीडियो लेके आए थे जो संविधान सभा की आलोचना के लिए था, तो कंफ्यूज मत होइएगा। आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? संविधान की आलोचना पढ़ने वाले हैं। इससे पहले हमने क्या पढ़ा था? संविधान सभा की आलोचना पढ़ा था। तो आज हम इसी टॉपिक पर आगे बढ़ते हैं। आइए देखते हैं हम क्या देखते हैं, संविधान की आलोचना। इससे पहले हमने एक वीडियो देखा था संविधान सभा की आलोचना, तो आज हम क्या देखेंगे? संविधान की आलोचना देखेंगे। आइए देखते हैं। सबसे पहली बात, जो सबसे पहला पॉइंट इसमें है, इसमें क्या बोला गया था? इसमें बोला गया उधार का संविधान। क्या बोला गया? उधार का संविधान। जो इसमें पहला बात आलोचना के की बोला गया वो क्या बोला गया? उधार का संविधान है। कहने वाले ने क्या बोला? बोलने वालों ने बोला कि नया और मौलिक कुछ नहीं है। जो आपने संविधान बनाया है उसमें कुछ नया नहीं है, कुछ मौलिक नहीं है, वही सारी बातें हैं जो पहले थी, है ना। नया कुछ नहीं है, मौलिक कुछ नहीं है। उधार की बोरी है। एक और संज्ञा क्या दी गई? उधार की बोरी। और एक संज्ञा और दी गई, हौच पौच का संविधान है। हौच पौच का मतलब होता है खिचड़ी। खिचड़ी में जैसे हम हर चीज़ मिला देते हैं, चावल है, आलू है, गोभी है, टमाटर है, हर चीज़ मिला के बनाते हैं ना खिचड़ी, उसमें सब कुछ मिक्स हो जाता है। बस वैसा ही कुछ हाल हमारे संविधान का हो गया था, ऐसा कहने वालों ने कहा, ऐसा इसकी आलोचना करने वालों ने कहा। क्या बोला कि आपका संविधान हौच पौच है, आपका संविधान उधार की बोरी है, उसमें कुछ नया नहीं है, कुछ मौलिक नहीं है, है ना। ऐसा इन्होंने कहा, कहने वालों ने। एक बात हम ध्यान ये रखेंगे कि जो कहा किन्होंने, आलोचना किन्होंने की। आलोचना किसी आम इंसान ने नहीं, किसी राह चलते इंसान ने कर दी। आलोचना करने वाले वही लोग थे जो संविधान सभा में बैठे हुए थे, बहुत ही महान लोग थे, बहुत ही ग्रेट लोग थे, है ना। तो संविधान की जो आलोचना भी हुई है किसी अच्छे इंसान के द्वारा हुई है। तो हम इनकी बातों को तभी तजब्बुत दे रहे हैं क्योंकि हमें पढ़ना है और यही पेपर में आएगा। अगर किसी आम इंसान ने की होती तो इसकी पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं होती, है ना। तो पहली बात हमने क्या पढ़ी कि उधार का संविधान है, उसमें क्या बात कही गई? नया कुछ नहीं है, मौलिक कुछ नहीं है, उधार की बोरी है। आपने इसको उधार लिया है, हर जगह से थोड़ा थोड़ा करके लिया है, इसलिए उधार की बोरी है। हौच पौच संविधान है, एक खिचड़ी नुमा संविधान है, आपने हर चीज़ को मिला के बना दिया, खिचड़ी बना दिया है। दूसरी बात क्या कही गई है इसमें? दूसरी बात कही गई कि 1935 के भारत शासन अधिनियम की कार्बन कॉपी है। जैसा आपकी पता है कि 1935 में एक अधिनियम आया था जिसमें भारत को रूल करने के लिए एक दस्तावेज तैयार किया गया था। तो आलोचना करने वालों ने क्या कहा कि जो आपका संविधान है वो 1935 का जो अधिनियम आया था उसी की हूबहू कॉपी है, कार्बन कॉपी है। तो सबसे पहले इसकी आलोचना किसने की है? एक व्यक्ति थे एन श्रीनिवासन। कौन थे? एन श्रीनिवासन। इन्होंने क्या बात कही? इन्होंने कहा कि भाषा और वस्तु, इन्होंने कहा भाषा और वस्तु दोनों ही तरह से 1935 के भारत शासन अधिनियम की क्या है? नकल है।
जो एन श्रीनिवासन जी थे, इनका कहना ये था कि जो आपने संविधान बनाया है वो भाषा और वस्तु दोनों की ही तरफ से, वो चाहे उसकी भाषा देख लो किस तरह लिखा गया है और उसकी जो वस्तु जो उसमें कंटेंट डाला गया है, दोनों ही क्या लगता है कि आपने जैसे क्या किया है, कॉपी कर लिया है। किसकी कॉपी कर लिया है? 1935 के भारत शासन अधिनियम की आपने कॉपी कर ली है, उनका कहना ये था। और इसी में एक अगले इंसान कौन थे आलोचना करने वाले ही, एक इंसान और थे PR Deshmukh. कौन था? PR Deshmukh. ये क्या कहते हैं, एक बात और ध्यान रखेंगे, जहाँ जहाँ हमने ये रेड कलर से स्टार लगाया है ये वो लोग थे जो संविधान सभा के सदस्य भी थे, आलोचक तो थे ही, साथ में कौन थे? संविधान सभा के सदस्य थे, जिस जगह भी ये रेड स्टार लगा हुआ है, है ना। तो अगले व्यक्ति कौन थे जिन्होंने आलोचना की? इसी सेकंड पॉइंट पे क्या लिखा है कि PR Deshmukh जी थे। इन्होंने क्या कहा? इन्होंने कहा कि यह संविधान जो है 1935 ही है, जो आपने संविधान बना के दिया है हमको 1950 में, ये हूबहू वही है, ठीक है ना। और इसमें बस एक चीज़ जोड़ दी गई है, वो क्या जोड़ दी गई है कि वयस्क मताधिकार का प्रावधान बस और जोड़ दिया गया है। आपने जो संविधान हमें बना के दिया है वो हूबहू 1935 संविधान ही है, बस उसमें आपने एक चीज़ ऐड कर दी है। वो क्या ऐड कर दी है? वयस्क मताधिकार, क्योंकि जो 1935 का अधिनियम था उसमें वयस्क मताधिकार की बात नहीं की गई थी। इसका मतलब समझ लेते हैं, हमने बताया भी था पहले। इसका मतलब ये होता है कि जब आप 21 साल के हो जाओगे तो आप वोट दे सकते हो। उस टाइम तक 21 साल ही था, वो तो बाद में हमें 18 साल किया गया है ना। तो वयस्क मताधिकार मतलब आप वयस्क हो जाओ तो आप किसी चीज़ को चुन सको, सरकार को आप चुन सको। फिर अगले पॉइंट पे आते हैं। अगला पॉइंट पे क्या है, इसकी जो आलोचना पे अगली पॉइंट बात की गई वो क्या बोला गया, गैर भारतीय अथवा भारतीयता विरोधी। जो आपने संविधान बनाया है वो गैर भारतीय है, भारतीयता विरोधी है। कहने का मतलब ये है कि संविधान में संविधान की जो प्रकृति वो कैसी है, विदेशी है। कैसी प्रकृति है संविधान की, वो विदेशी है। जो आपने संविधान बनाया है वो गैर भारतीय है, वो लगता ही नहीं कि भारत के लिए है। अभी भारत के लिए संविधान कैसा होना चाहिए था भाई, जिसमें पिछड़ों की बात की जाए, जिसमें सही इंसान की बात की जाए, इनके अनुसार बात ऐसी होनी चाहिए थी। पर ये आपने जो संविधान बनाया है वो कैसा संविधान बनाया है, उसमें विदेशी की क्या है, वो उसमें जो प्रकृति वो कैसी है, वो विदेशी की है, बाहर की है, ब्रिटेन की है खास करके, है ना, ये चाह रहे थे ये लोग, है ना। संविधान की जो प्रकृति वो कैसी है, विदेशी है। इसमें जो इनके मेन आलोचक थे, उन्होंने पहली बात कौन थे वो, हनुमा थैया। वो क्या बोल गए थे, उन्होंने पहली बात क्या बोली, उन्होंने जो आलोचना करते हुए बोला, उन्होंने कहा कि हम बीड़ा या सितार का संगीत चाहते थे। संविधान ऐसा हो जो बीड़ा की तरह बजे, संगीत मधुर हो। अगर आपने कभी बीड़ा सुना होगा, बहुत मधुर बजता है। इनका कहने का मतलब ये था जो हमारे पक्ष में हो, तो हम बीड़ा या सितार का संगीत चाहते थे, पर हमें मिला क्या, लेकिन हमें क्या मिला, हमें इंग्लिश बैंड का संगीत मिला। क्या मिला, इंग्लिश बैंड का संगीत सुन रहे हैं। तो इनका कहने का मतलब ये था कि हम चाहते थे कि बीड़ा और सितार की तरह संगीत मिले, मधुर संगीत मिले, पर हमें मिला क्या, हमें इंग्लिश बैंड का संगीत मिला।
इनका मेन कहने का मतलब ये था कि हम चाहते थे जिसमें भारतीयों की बात की जाए, जिसमें लोकल बात की जाए, जो जन मुद्दे वो बात की जाए, पर इसमें अधिकांश प्रभाव किसका है? अंग्रेजी प्रभाव है, इसलिए वो ऐसा कह रहे थे। ठीक है, अगले आलोचक कौन थे? लोकनाथ मिश्र। कौन थे? लोकनाथ मिश्र। ये क्या कह गए इसी पॉइंट में? इन्होंने कहा कि पश्चिम को दासवत आत्मसमर्पण है। इन्होंने क्या कहा? पश्चिम को दासवत आत्मसमर्पण है। जो आपका संविधान है वो क्या है? पश्चिम को दासवत आत्मसमर्पण है। दासवत का मतलब, दास का मतलब होता है नौकर, जो दास होते हैं, दासवत मतलब दास की तरह, जैसे कोई दास होता है वो अपने मालिक की तरफ जाकर दंडवत हो जाता है, बस वही कहने का मतलब ये था कि जो आपका संविधान है वो दासों की तरह है कि बस अपने मालिक के सामने जाके दंडवत हो गया, उसमें सारे प्रावधान दासवत वाले हैं। ठीक है, ये बात हुई। अगला क्या बात है? अगले कौन थे आलोचक? लक्ष्मी नारायण साहू जी। ये भी कौन थे? संविधान सभा के एक मेंबर ही थे। इन्होंने क्या बात कही? इन्होंने दो बात कही। पहली बात इन्होंने क्या कहा कि भारत की मूलभूत आत्मा, भारत की मूलभूत आत्मा को प्रकट नहीं करता है। जो संविधान आपने बनाया है वो जो भारत की मूलभूत आत्मा है उसको ये प्रकट नहीं करता है। ठीक है, और दूसरी बात क्या कही इन्होंने कि लागू होने के फौरन बाद ये टूट जाएगा। जो संविधान आपने बनाया है, पहली बात तो वो मूलभूत आत्मा को प्रकट नहीं करता है, जो उसका मेन है, जो भारत के बारे में जो चीज़ कह रहा है वो प्रकट नहीं करता है। और दूसरा, अगर ये संविधान लागू हो भी गया तो बहुत जल्दी बिखर जाएगा, टूट जाएगा, कोई इसे मानेगा नहीं, है ना, ये कहना इनका था। फिर अगला पॉइंट क्या कहता है? हमने तीन पॉइंट पढ़े। अगला पॉइंट क्या कहता है? गांधीवाद से दूर संविधान। जो अगली आलोचना लोग करते हैं वो क्या कहते हैं कि गांधीवाद से दूर है। इसमें जो मेन बात ये कही गई थी कि जो गांधी जी का दर्शन था, जो गांधी जी की फिलॉसफी थी, गांधीवाद का दूरदर्शन, उसमें गांधीवाद का दर्शन भी नहीं दिखा, उनके मूल्य भी नहीं दिखे। कहने का मतलब ये है कि जो संविधान बना है उसमें गांधीवाद की कोई बात ऐसी की नहीं गई थी, दर्शन नहीं दिखा, उसका मूल्य नहीं दिखा। मेन बात क्या था कि जो गांधी जी थे वो पंचायती राज के वो बहुत बड़े समर्थक थे, ये बात मैंने पहले भी आपको बताई है। तो उन्होंने वो अक्सर चाहते थे कि शुरू से ही हमारे संविधान में ग्राम पंचायत की बात की जाए, नगर पंचायत की बात की जाए, जिला पंचायत की बात की जाए, उन्होंने ये चाहते थे। पर जब हमारा जो मेन संविधान बना था शुरू में, उसमें कोई प्रावधान नहीं थे। जब 73वां संविधान संशोधन हुआ था, 73वें से ग्राम पंचायत की बात की गई थी और 74वें से जिला पंचायत की बात की गई थी, तो ऐसा कोई प्रावधान संविधान में नहीं था। तो उनका कहने का मतलब लोगों का ये था कि जो आपने संविधान बनाया उसमें गांधीवाद की कोई भी झलक नहीं दिखती है, उसमें ना ही ग्राम पंचायत की बात की गई, ना ही जिला पंचायत की बात की गई। ठीक है, इसमें जो इनके मेन आलोचक थे उनका नाम क्या था? टी प्रकाशम। टी प्रकाशम जी क्या बोलते हैं कि इन सभी कमी का कारण क्या था, जो ये कमियां आपने गिना दिया हमने कि दर्शन नहीं है, उनका मूल नहीं है, ग्राम पंचायत की बात नहीं है, जिला पंचायत की बात नहीं है, उसका कारण क्या है? कारण क्या उन्होंने क्या कहा कि गांधी जी और अंबेडकर जी के विचारों में क्या थे, मतभेद थे। उनका ये मेन कहना था कि जो गांधी जी थे उन और अंबेडकर जी थे, क्योंकि अंबेडकर जी संविधान का वो अध्यक्ष बने हुए थे, वही निर्माण कर रहे थे, तो इनके दोनों के विचारों में क्या कॉन्फ्लिक्ट बहुत था। कई जगह तो अंबेडकर जी ने गांधी जी के विचारों का खंडन भी किया, है ना। तो इनका यही कहने का मतलब था कि इन दोनों के विचार में क्या है, मतभेद है, एक दूसरे बात से सहमत नहीं है दोनों लोग, इसीलिए ऐसी बातें हुई हैं, इसीलिए ये चीज़ें नहीं आ पाई हैं संविधान में, है ना। तो अगला पॉइंट देखते हैं अपन। अगले पॉइंट पे क्या लिखा हुआ है, पाँचवें पॉइंट पे, कि महाकाव्य का आकार है। जो संविधान हमारा बना है, कहने आलोचक ने क्या बोला कि जो आपका संविधान है उसका जो आकार है वो महाकाव्य जैसा है। महाकाव्य जैसे हमारे साहित्य में महाकाव्य क्या है, रामचरितमानस है। ऐसे ही संविधान की दुनिया में, देशों की दुनिया में सबसे बड़ा संविधान किसका है, भारत का है। तो ये कैसा हो गया, महाकाव्य के रूप में हो गया। तो कहने का मतलब यही लोगों का है कि एक ये महाकाव्य जैसा आकार है, बहुत बड़ा विशाल आकार है। और अगली बात क्या गई, भीम का आकार। भीम को तो आप लोग सब लोग जानते ही होंगे, जो महाभारत में थे, है ना, कि रामायण में थे, नहीं नहीं महाभारत में थे, है ना। तो भीम एक बहुत ही विशाल मतलब शरीर वाले थे, बहुत ही हष्टपुष्ट थे, बहुत ज़्यादा बलशाली थे, बहुत ज़्यादा उनको खाना भी लगता था। तो कहने का मतलब ये है मोटा मोटा कि महाकाव्य आकार जो है, कहने का सेंस ये है कि भीम का आकार बहुत बड़ा, ये संविधान एक बहुत बड़ा था जो हर बातों को, अब देखिए बड़ा होने के कारण क्या हुआ, कुछ तो कारण रहा होगा ना। संविधान में क्या हर बात लिख दी गई, जो बातें अदर संविधान अगर आप देखोगे, कोई और संविधान देखोगे, संविधान पतले हैं, जो उनकी व्याख्या की गई है वो कहीं अलग से कानून बना के, अलग से एक्ट बना के की गई हैं। पर संविधान में ऐसा नहीं है, हमारे संविधान में मैक्सिमम चीज़ें संविधान में ही लिख दी गई हैं कि आपको बस यही पढ़ लो, काम चल जाएगा, बाहर कुछ ज़्यादा जरूरत नहीं है, है ना। तो इसलिए थोड़ा संविधान लंबा हो गया, बड़ा हो गया, है ना। तो इनमें जो इनके जो आलोचक मेन थे वो कौन थे, HV Kamath. HV Kamath जी क्या बोलते हैं कि हमने हाथी नुमा संविधान बनाया है। हमने आपको पहले ही बताया था कि हमारे संविधान है, भारतीय संविधान, जो इसकी तुलना की जाती है वो हाथी से की जाती है, क्योंकि इतना विशाल है इसलिए, है ना। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने ये बात कही थी, उन्होंने कहा कि हमने हाथी नुमा संविधान को बना लिया। हमने क्या बना लिया, हमने हाथी नुमा संविधान को बना लिया, ठीक है। और एक और व्यक्ति थे, उनका नाम क्या था, उनका नाम था sir Arthur Jennings. Sir Arthur Jennings थे। ये कौन थे, ये ब्रिटेन के थे, ये संविधान सभा के मेंबर नहीं थे, ये ब्रिटेन के थे। इस संविधान के बहुत जानकार थे, विशेषज्ञ थे संविधान के, ब्रिटेन के, है ना। उन्होंने एक बात कही, उन्होंने क्या बोला, उन्होंने बोला जो प्रावधान बाहर से लिए गए हैं, जो प्रावधान बाहर से लिए गए हैं, उन्होंने क्या बोला कि जो प्रावधान बाहर से लिए गए हैं, जो प्रावधान बाहर से लिए गए हैं वो क्या है, उनका चयन बेहतर नहीं है। इन्होंने ये बात कही कि जो संविधान में हमने प्रावधान डाले हैं, जो प्रावधान बाहर से लाए हैं, वो क्या है, बेहतर नहीं है। इसी कारण से इसकी उन्होंने आलोचना की है, वो संविधान, वो हमारे संविधान के हिसाब से सही नहीं है, इनका ये कहना था मेन, ठीक है। अगली बात क्या कही गई भैया, अगली बात कही गई इसमें 6 नंबर पे जो मेन बातें हैं वो क्या कहा गया है कि वकीलों का स्वर्ग है। जो हमारा संविधान है वो क्या है, वकीलों का स्वर्ग है। अब वो इतनी बड़ी बात अगर कही गई है तो इसके कुछ कुछ कारण होगा, ये तो आप प्रैक्टिकली आप देख भी सकते हो। अगर एक आम इंसान को कानून के बारे में कुछ जानना हो, कुछ समझना हो तो समझ नहीं सकता है, इतना जटिल इसकी प्रक्रिया है। इसमें क्या है, इसमें जो भाषा है वो पूरी कानूनी है, जटिल भाषा है इसकी, पूरे कानूनी प्रावधान है। कहने का मतलब ये है कि अगर संविधान के अगर आप कोई कानूनी काम करवाना है तो ये वही आदमी इसको पूरे को समझ सकता है, पूरे को जान सकता है जिसने कानून की पढ़ाई की हो, वकील हो, लॉयर हो, जज हो, कुछ ऐसे लोग ही समझ सकते हैं। जब ऐसे कुछ चंद लोग ही समझेंगे चीज़ों को तो ये इनके लिए क्या होगा, जब कोई काम होगा, जब कहीं पे कोई चीज़ें होंगी तो इनको ज़्यादा रोज़गार मिलेगा। पढ़ा लिखा वर्ग जो वकील वर्ग होगा, जो बात को समझेगा, एक आम इंसान तक इसकी पहुंच हो नहीं पाएगी। इसलिए उन्होंने क्या कहा, इन्होंने क्या कहा कि वकीलों का स्वर्ग है। तो इसको लोग क्या बना लेंगे आगे चल के, इसे अपने जीविका का कारण बना लेंगे, अपने जीविका का आधार बना लेंगे। इसलिए उन्होंने क्या कहा कि वकीलों का स्वर्ग है, है ना। इसमें जो भाषाएँ कानूनी हैं और जटिल इसकी भाषा है। और सर आइजर जेनिंग्स ने क्या बात बोली इसी में, सर ने बोला कि भारतीय, अच्छा इन्होंने ही कहा था, कहने का मतलब ये इन्होंने ही कहा था कि भारतीय संविधान वकीलों का स्वर्ग है। ये जो सर जेनिंग्स जी थे, इन्होंने ही कहा कि जो हमारा संविधान है ये वकीलों का स्वर्ग है। और ये हमें दिखता भी है, ऐसा नहीं कि बात कुछ ऐसी है, ये आपको प्रत्यक्ष दिख जाएगा। अगर आप बहुत दूर मत जाइए, आप किसी कोर्ट जाके घूम आइए एक बार, और आप किसी वकील से अपना एक काम करवा लीजिए, आपको 100 चक्कर घुमाएगा और आपसे पता नहीं क्या क्या बात करेगा, ये लाओ वो लाओ, अगर नहीं देना है तो बस एक काम करो, इतना पैसा दे दो, आपका हम सारा काम कर देंगे। तो ये क्या है, इसी बात को देखते हुए इन्होंने कहा था कि जो वकीलों का स्वर्ग है हमारा संविधान है, है ना। तो ये कुछ आलोचनाएँ थी, संविधान की आलोचनाएँ थी जो महान लोगों ने की थी। हम इनकी बातों को ऐसे ठुकरा भी नहीं सकते हैं। अगर ये संविधान सभा में थे तो ये बात कहीं ना कहीं इनकी बातों को तजब्बुत दिया गया, इतना समझा गया, तभी तो हम इनको आज पढ़ रहे हैं। इन्हें क्वेश्चन आप पेपर में आते भी हैं, ऐसे कई क्वेश्चन हैं जो ये upsc में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एमपीपीएससी में जाते हैं और वनडे एग्जाम में पूछे जाते हैं, है ना। तो हमें इनको अच्छे से पढ़ लेना है। तो आज के लिए बस इतना ही, आगे चल के हम कुछ और वीडियो इसकी लाएंगे। और बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ बने रहने के लिए। नमस्कार दोस्तों।